सभी किसान भाइयों को मेरा नमस्कार। किसान भाइयों, ये जो मैं आज आपको धान की रिपोर्ट दे रहा हूँ, यह रिपोर्ट नवीन अनाज मंडी जहांगीराबाद बुलन्दशहर यूपी से दे रहा हूँ। किसान भाइयों, दिन प्रतिदिन हमें धान के रेटों में सुधार देखने को मिल रहा है और उम्मीद है यह सुधार दिन प्रतिदिन आगे बढ़ता रहे। धान के रेटों में रोजाना सुधार होता रहे, धान के रेट आगे बढ़ते रहें। तो किसान भाइयों, आज हम इसी कड़ी में बात करेंगे कि धान के क्या कुछ रेट रहे। यदि आज हम पंद्रह जीरो नौ और सोलह बानवे के टॉप के रेटों की बात करें तो पंद्रह जीरो नौ और सोलह बानवे टॉप की हाथ की जड़ी हुई पैंतीस सौ एक रुपये प्रति क्विंटल रही। यदि इसी में हम कंबाइन की बात करें, पंद्रह जीरो नौ और सोलह बानवे कंबाइन की, तो वह बत्तीस सौ रुपये से लेकर साढ़े बत्तीस सौ रुपये प्रति क्विंटल रही। आज हम सुगंध की बात करें तो सुगंध टॉप की नंबर वन हाथ की चढ़ी हुई टॉप की कलर साढ़े उनतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल रही, कंबाइन सत्ताईस सौ रुपये प्रति क्विंटल रही। किसान भाइयों, इसी कड़ी में आगे चलते चलते अट्ठारह सैंतालीस धान में भी हमें सुधार देखने को मिला है। अट्ठारह सैंतालीस बहुत चमकीली धान थी, बहुत अच्छी धान थी, जो कि तीन हज़ार रुपये प्रति क्विंटल बिकी है। और यदि अठारह सैंतालीस कंबाइन की बात करें तो अठारह सैंतालीस कंबाइन सत्ताईस सौ रुपये प्रति क्विंटल रही है। और जो आगरा साइड से, फिरोजाबाद साइड से एक ताज धान आता है, ताज धान आज सत्ताईस सौ रुपये प्रति क्विंटल रहा है। किसान भाइयों, चलते चलते सरबती की बात कर लेते हैं। सरबती धान आज छब्बीस सौ रुपये से लेके साढ़े छब्बीस सौ रुपये प्रति क्विंटल बिकी है। सरबती धान कोई कंबाइन वाली आई नहीं थी, केवल हाथ की झड़ी सरबती धान आई थी, जो कि साढ़े छब्बीस सौ रुपये प्रति क्विंटल टॉप के रेट में रही है। किसान भाइयों, ज़्यादा से ज़्यादा ये भी बता देता हूँ कि कल को अनाज मंडी बंद रहेगी। धन्यवाद।